हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं लगभग सात से आठ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले bank के साथ, जिसका नाम है bandhan bank. ये दोस्तों, आज के दिन की बात करें तो लगभग पाँच परसेंट ये bank हम लोग को, मतलब ये जो शेयर है bank का, वो अचानक यहाँ पे गिरते हुए देखने को मिला, आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड जब भी जब भी हम लोगों ने देखा है कि क्वार्टर के नंबर्स यहाँ पे आते हुए देखने को मिल जाते हैं, bandhan bank में हम लोग को मतलब यूजुअली एक सेल ऑफ देखने को भी यहाँ पे मिल जाता है। ये आज की बात नहीं है, अगर आप इसको थोड़ा बहुत भी ट्रैक करते होंगे तो हम देख सकते हैं कि जब जब भी नंबर्स का सिनेरियो आते हुए देखने को मिल जाता है, इसमें बड़ी बड़ी गिरावटें हम लोग को मल्टीपल टाइम्स देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो bandhan bank को मैं ज़्यादा तो ट्रैक यहाँ पे करता नहीं हूँ, बट येस फिर भी जब भी कंपनी के नंबर आते हैं तो इसको एक स्टडी करने के लिए हम हमेशा इसको फोकस में थोड़ा बहुत रखते हैं। सो आप भी चाहो तो इसको स्टडी करने के लिए फोकस में रख सकते हैं कि इनके नंबर कैसे आएंगे, उसके ऊपर आपका फोकस रहना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो H D F C A M C. So कल के दिन नंबर्स हम लोग को देखने को मिले थे, नंबर तो काफ़ी अच्छे थे बट बाजार के इतना कुछ खास रिस्पांस नहीं था। आज के दिन की बात करें साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी फिलहाल तो देखने को मिल रही है एंड निचले स्तर से एक अच्छी ते-, खासी तेज़ी हम लोग को अभी ए एम सी स्टॉक्स मतलब H D F C A M C में हम लोग को होते हुए देखने को मिल रही है। मतलब शॉर्ट टर्म की अगर हम लोग बात करें छः छः महीने में साठ साठ परसेंट रिटर्न्स बनते हुए देखने को मिल रहे हैं। मैक्सिमम चार्ट की बात करें तो ऑब्वियसली, अ, बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, ये एक ही रेंज में हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिलते रहते हैं। तो इंडस्ट्री तो देखा गया तो टेन एक्स से भी ज़्यादा ऊपर जा चुके हैं, आगे आने वाले भविष्य में भी म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री ज़बरदस्त तरीके से ग्रो होने वाली है। तो उसमें अगर देखा गया तो H D F C A M C का कंट्रीब्यूशन अच्छा हो सकता है, ये हम लोगों ने पहले भी प्रेडिक्ट किया था, बट प्रेडिक्शन कोई सही जाते हुए देखने को नहीं मिला, एक ही दायरे में स्टॉक चलते हुए देखने को मिला। इवन दो सेक्टर अच्छा किया, कंपनी की बात करें तो कंपनी ने भी बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा है सभी अगर हम लोग पैरामीटर्स की बात करें, बट फिर भी स्टॉक में उस प्रकार का परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिला था। सो अभी हम लोग कह सकते हैं कि धीमे धीमे करके कंपनी ऊपर जाते हुए देखने को मिल रही है, इसका शेयर ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा है। तो अभी हर किसी का फोकस रहेगा इस लेवल के उप-, ऊपर, क्योंकि अगर उस लेवल के हिसाब से अगर उसको वो कट कर देता है एंड then उसके बाद ये जो फाइनल लेवल है ये अगर वो तोड़ देता है तो एक बड़ा हम लोगों को अच्छा खासा बाइंग H D F C A M C में भी आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सिमिलर वे इसी टाइप की जो दूसरी कंपनी है निप्पॉन इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो ये भी ए एम सी से जुड़ा हुआ स्टॉक है, वो भी एक ही दायरे में, जितने भी ए एम सी वाले स्टॉक है एक ही दायरे में हम लोग को कई सालों से चलते हुए देखने को मिल रहे हैं। इसकी भी कहानी बिल्कुल सेम वैसे ही है कि इनके लिए भी जो ये इंपॉर्टेंट लेवल ही है, ये अगर इसको ये ब्रेक कर देते हैं तो एक अच्छा खासा हम लोग को पॉजिटिव मोमेंटम ए एम सी स्टॉक में आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। तो ज़रूर अगर आप ए एम सी मतलब म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री इस सेक्टर में अगर आपको इंटरेस्ट है, अगर आपको लगता है कि ये ग्रो कर सकता है तो इन दो स्टॉक्स को आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे आज के दिन तो फोकस में रहने वाला था infosys, because कल के दिन की बात करें एडीआर में तो ज़बरदस्त भूकंप देखने को मिला था, लगभग लगभग साढ़े छः परसेंट गिरा था। सो आज के दिन infosys की अगर हम हमारे मार्केट की बात करें तो गिरावट तो यहाँ पे ज़रूर हुई थी, बट इतनी ज़्यादा कोई गिरावट देखने को यहाँ पे नहीं मिली, मतलब ज़्यादा लोगों ने यहाँ पे माल नहीं बेचा, दो सवा दो परसेंट के आसपास गिरावट, ये तो हम लोग नॉर्मली कई बार यहाँ पे इन स्टॉक्स में यहाँ पे देख लेते हैं। तो डेफिनेटली एक पॉइंट को हम लोग ज़रूर यहाँ पे थम्स अप थोड़ा बहुत यहाँ पे दे सकते हैं। वैसे भी देखा गया तो infosys जैसी कंपनी या बड़े-बड़े जितने भी आईटी सेक्टर वाली कंपनियाँ हैं, ठीक है, ये आईटी सेक्टर थोड़ा सा स्लो डाउन में चल रहा है, ये साइकिल चलती रहती है, ठीक है। जब भी नीचे रहेगा साइकिल के तो ऑब्वियसली इसी प्रकार की चीज़ें देखने को मिलेगी। जब धीमे धीमे करके रिकवरी होगी और वापस टॉप पे जाएगा तो ये तो चलता रहता है, ठीक है। तो Infosys जैसे स्टॉक की बात करें तो बेसिक जो चीज़ रहती है पाँच साल में डबल के हिसाब से इसको कंसिडर किया जाता है, तो उतना तो रिटर्न नेट हम लोग को थोड़ा बहुत ऊपर नीचे देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो उस हिसाब से अगर आपने इस स्टॉक को लिया होगा तो कोई दिक्कत की बात वैसे नहीं है। Then HCL Tech की बात करें तो नंबर के बाद हम यहाँ पे कह सकते हैं नंबर तो ठीक ही थे। रेवेन्यू की बात करें तो थोड़ा सा डाउन था बट प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी देखने को मिली थी, एस्टिमेट्स को बीट किए थे। कमेंट्री थोड़ी बहुत हम लोगों को खास देखने को नहीं मिलती, बट फिर भी बाजार की अगर हम लोग रुख की बात करें तो पौने तीन परसेंट की तेजी HCL Tech में देखने को मिली। इसका भी सिनेरियो सेम है, पाँच साल में डबल के आसपास, तो आप यहाँ पे देख सकते हो उसी के आसपास, इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा रिटर्न इस कंपनी ने जनरेट करके यहाँ पे दिए हैं। सो ओवरऑल अगर देखा गया तो कंपनी के नंबर्स ओके ओके रहे, बट बाजार का जो परफॉर्मेंस देखने को मिला इनके प्रति वो ठीक ही देखने को यहाँ पे मिला है। Wipro की बात करें, नंबर तो आए नहीं, बट स्टॉक आज के दिन डेढ़ परसेंट हम लोग को डाउन देखने को यहाँ पे मिला है। सो टीसीएस के भी नंबर हम लोगों ने देखे थे, सारे नंबर्स को अगर हम लोग जोड़कर देख ले तो हम कह सकते हैं कि जितने भी लार्ज कैप कंपनी के नंबर आते हैं एवरेज ही नंबर रहते हैं उनके, कोई एकदम सुपर डुपर हिट तो नंबर देखने को यहाँ पे नहीं मिलेंगे। Super duper hit out of the syllabus number हमेशा छोटे company mid cap small cap के हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो लार्ज कैप की अगर हम लोग बात करें एवरेज नंबर हमेशा की तरह देखने को मिल जाते हैं, वैसा ही परफॉर्मेंस इस वक्त भी यहाँ पे चल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो रेलवे स्टॉक्स। रेलवे स्टॉक की बात करें तो आज के दिन IRCON इंटरनेशनल के ऊपर खास फोकस देखने को मिल गया, दस परसेंट के आसपास, साढ़े नौ दस परसेंट के आसपास की तेजी थी। इसके पीछे का रीज़न बहुत ही साफ है कि IRCON इंटरनेशनल एंड उसी के साथ साथ रेट्स की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, उनको नवरत्न की अगर हम लोग बात करें उसका जो स्टेटस यहाँ पे मिल चुका है। सो डेफिनेटली ये बहुत सारे जो पीएसयू स्टॉक्स जो रहते हैं उनको ये स्टेटस हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो मिनी रत्न करके रहता है, नवरत्न भी यहाँ पे रहता है, ठीक है। तो ये IRCON इंटरनेशनल एंड रेट्स मतलब आप चेक कर सकते हैं, इसमें भी आज अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। तो ये टाइटल वीटल चलते रहते, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पे इस चीज़ के चलते किसी भी स्टॉक में निवेश विवेश करना नहीं होता है, निवेश करना होता है एक ही पॉइंट से, यस बिजनेस। अगर आपको धंधे में इंटरेस्ट है, वो सेक्टर में इंटरेस्ट है, तो फिर आप आगे बढ़ने का विचार कर सकते हो। बाकी ये चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। सो IRCON इंटरनेशनल की बात करें, रेलवे सेक्टर बहुत अच्छा यहाँ पे कर रहा है। हाँ, बट जैसे मैं बहुत बार आपको बोल चुका हूँ कि रेलवे सेक्टर ये सरकारी सेक्टर है एंड फिलहाल इलेक्शन वाला पीरियड है, तो उस हिसाब से आप लोगों ने विचार यहाँ पे करना चाहिए। जिन्होंने अभी तक भी निवेश यहाँ पे नहीं किया रेलवे सेक्टर में, तो पर्सनली मैं तो उनको यही कहना चाहूँगा कि भाई इलेक्शन का रिजल्ट आने के बाद अगर आप जाओगे तो सेफेस्ट पोजीशन आपका रहेगा, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं होगा कि स्टॉक आज 150 का है, कल डेढ़ हज़ार का सीधा हो जाएगा करके, तो ऐसा तो नहीं होने वाला है। अगर आपको सेफ खेलना है तो यही एक बेटर ऑप्शन यहाँ पे रहता है। मतलब इतना टाइम हो गया अभी तक नहीं गए, तो यही एक सेफेस्ट ऑप्शन है। देन हम बात करेंगे IRFC, वैसे ही कुछ तेजी देखने को मिली दो दो परसेंट के आसपास। ओवरऑल लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स बनते हैं, आप देख सकते हो। शॉर्ट टर्म में हमेशा हम लोग को दिक्कतें ही देखने को मिलेगी, ये हमेशा याद रखना दोस्तों। जितने भी नेगेटिव खबरें आती है, बैड न्यूज़ आती है, ये गिरेगा वो गिरेगा, ये सब कुछ शॉर्ट टर्म में होता है। लॉन्ग टर्म में हमेशा देखा गया अच्छे कंपनीज में आपको अच्छे रिटर्न्स यहाँ पे मिल जाएंगे। जिसको ये बेसिक गणित समझ में आ गया वो बाजार में हमेशा टिके रहता है। और इसके ऊपर मैंने यहाँ पे वीडियो भी बनाया था।
कौन सा वाला वीडियो, ये देखिए ये वाला वीडियो कि ये सीख लिया तो मार्केट में लॉन्ग टर्म में आप बहुत अच्छा पैसा कमाओगे। एक महीने पहले ही वीडियो बनाया था, अगर आपने वो नहीं देखा है तो लिंक में ऊपर आई बटन पे दे देता हूँ। कौन से चैनल की बात हो रही है, तो हमारा एक और चैनल है StockMarketClasses करके, तो इसी चैनल के ऊपर भी वीडियो आते रहते। कल के दिन की बात करें, सैटरडे है, इस चैनल के ऊपर एक और इंपॉर्टेंट लेक्चर आने वाला है, तो गलती से भी उसको मिस मत करना। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रख लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल भी सिलेक्ट करके रख लेना। तो टॉपिक को कंटिन्यू कर लेते हैं। तो रेलवे स्टॉक्स आप देख सकते हैं, railtel में भी चार सवा चार परसेंट की तेज़ी देखने को आप मिली है। ठीक है, भागेंगे तो एक, एक पूरा सेक्टर हम लोग को एक साथ भागते हुए देखने को मिल रहा है, गिरेंगे तो भी एक साथ हम लोग को गिरते हुए देखने को मिलेंगे। बीच में इसराइल की जो खबर देखने को मिली थी, इस चीज़ के चलते इन स्टॉक्स में अच्छी खासी पिटाई होते हुए देखने को मिली थी। रीज़न भी बहुत ही नॉमिनल हम लोग को पता ही था वैसे तो, क्योंकि इंटरनेशनली रेलवे अगर जाने वाली थी, ठीक है, जो कि भविष्य में भी यहाँ पे जा सकती है, बट उसके चांसेस थोड़े से कम होते हुए देखने को मिले थे because of ये जो अभी का फिलहाल जो सिचुएशन वहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहा है उस हिसाब से। सो RVNL की भी अगर हम लोग बात करें, कमाल का परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो एयरलाइन सेक्टर, तो एयरलाइन सेक्टर तो आप सभी लोगों को पता ही है, जितने भी एयरलाइन कंपनीज है बहुत ही खराब स्थिति में हम लोग को देखने को मिल रही है, एक आध दो कंपनी चलते हुए देखने को मिल रही है। सो एयरलाइन की अगर बात करें तो अकासा एयर भी आप देख सकते हो, मल्टीपल उनके जो फ्लाइट्स है, अभी बेंगलुरु की अगर हम लोग बात करें तो वो भी कैंसिल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, वही पायलट से रिलेटेड इश्यूज देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब क्या है कि एयरलाइन में आपको जो भी कंपनी, अभी अकासा में भी अभी स्टार्ट हुए इशूज़ है, गो एयर की बात करें, गो फर्स्ट की बात करें, वहाँ पे भी दिक्कत है, जेट एयरवेज नहीं चल रहा है, ऑलरेडी नीचे है, किंगफिशर तो बंद ही हो गया, ठीक है। तो बड़े-बड़े एयरलाइंस जो भी थे वो सब कुछ हम लोग को खराब ही चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड देखा गया तो इन सेक्टर में दो ही प्लेयर्स है, इंडिगो एंड spice jet. मैं लिस्टिंग के हिसाब से बात कर रहा हूँ, एयर इंडिया के ऊपर हम लोग बात नहीं करेंगे। सो इन दो प्लेयर्स की बात करें तो उसमें भी देखा गया तो इंडिगो ही अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा है, फिफ्टी प्लस परसेंट का मार्केट शेयर इन्हीं के पास है। Spice Jet भी अपनी सर्वाइवल की फाइट यहाँ पे लड़ रहा है, बट आज के दिन spice jet बीस परसेंट के आसपास हम लोग को भागते हुए देखने को मिला, मतलब ऑलमोस्ट सर्किट आप बोल सकते हो। तो ऐसा स्टॉक जो कि लगातार यहाँ पे टॉप लेवल से नीचे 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 ही हम लोग को जाते हुए देखने को मिला है, पाँच साल का भी डेटा आप देख सकते हो। तो ऐसा क्या यहाँ पे सडनली तेज़ी आ गई, तो इसके पीछे का रीज़न है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो कि राकेश गंगवाल की अगर हम लोग बात करें, वो क्या कर सकते हैं, spice jet में स्टेक यहाँ पे खरीद सकते करके। अभी आप बोलोगे ये है कौन, तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा ये और कोई नहीं है बल्कि इंडिगो के ही को फाउंडर है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि वो क्या कर सकते हैं, spice jet में एक साइजेबल स्टेक यहाँ पे खरीद सकते हैं। साइजेबल अभी कितना एग्जैक्टली वो पता नहीं, बट बताया जा रहा है कि बीस परसेंट के आसपास स्टेक खरीद सकते हैं। तो अगर इंडिगो यहाँ पे spice jet में बीस परसेंट के आसपास स्टेक यहाँ पे खरीदेगा तो हम यहाँ पे कह सकते हैं आने वाले समय में क्या पता वो spice jet को भी पूरी तरीके से खरीद ले और इंडिगो की सब्सिडरी बना दे। क्वाइट पॉसिबल ऐसा यहाँ पे हो सकता है। जिस रूट से मतलब spice jet गुजर रहा है, बहुत ही पैसों की ज़रूरत उनको बार बार पड़ती रहती है, तो पॉसिबिलिटी है शायद से वो ऐसी भी चीज़ें यहाँ पे कर ले। तो इसी चीज़ के चलते इंडिगो की अगर हम लोग बात करें आज के दिन एक परसेंट की तेज़ी दिखाते हुए देखने को मिला है। वरना अगर देखा गया तो आप ऐसे डूबते हुए जहाज में पैसा अगर निवेश करोगे तो यूजुअली जो अच्छा स्टॉक है उनमें हम लोग को गिरावट देखने को मिल जाती है। बट शायद से इसके पीछे का एक रीज़न यही हो सकता है कि अगर लगातार अगर वो भविष्य में अगर spice jet में स्टेक बढ़ा दे तो क्या पता फिफ्टी परसेंट के ऊपर चला गया तो इंडिगो के अंदर ही spice jet आ गई तो क्वाइट पॉसिबल ऐसी चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। तो इसलिए इंडिगो एंड spice jet में आज के दिन भी परफॉर्मेंस अच्छा देखने को यहाँ पे मिला था। Then as usual Adani group के ऊपर फोकस था। सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई थी, आप सभी लोगों को पता है। यूजुअली क्या होने वाला था ये हर किसी को यहाँ पे पता है, वही चीज़ें होती हुई देखने को मिली है कि जो सुनवाई है वो आगे डिफर कर दी जा चुकी है। डिफर मतलब पोस्टपोन। तो कब होने वाली है अभी? 20 अक्टूबर को बताया जा रहा है, ठीक है। अभी 20 अक्टूबर को भी हर किसी को पता ही है कि इतना इजीली सॉर्ट आउट होने वाला तो मामला है नहीं, तो तारीख के ऊपर तारीख तो यहाँ पे चलता रहता है, ठीक है। तो इससे अनसर्टेनिटी बनी रहती है, तो ट्रेडर के वो इस चीज़ का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ट्रेडर तो शॉर्ट टर्म में आता है, अपना स्टॉप लॉस टारगेट लगा कर चला जाता है। इन्वेस्टर जो रहता है वो इस चीज़ में अटक जाता है, ठीक है, क्योंकि टाइम गुजरना पड़ता है और जितनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी उतना ही ज़्यादा उस स्टॉक में बड़े निवेशक आने के चांसेस थोड़े बहुत कम होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। वैसे तो अदानी ग्रुप देखा गया तो बहुत पावरफुल है, बट आज के दिन की बात करें तो इसी चीज़ के चलते थोड़ा सा लाल निशान देखने को मिल रहा है, जो कि एक नॉर्मल सी चीज़ देखने को मिली, कोई बड़ी गिरावट तो देखने को नहीं मिली है। सो ये मामला जो है बहुत ही लंबा चौड़ा यहाँ पे चलने वाला है, आप सभी लोगों को पता है इलेक्शन का भी टाइम है। इस चीज़ में अगर देखा गया तो अपोजिशन जो रहने वाले उनके रडार के ऊपर अगर देखा गया तो ये नाम तो डेफिनेटली यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है। तो जैसे जैसे इलेक्शन नज़दीक नज़दीक आते चला जाएगा वो बार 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 इस चीज़ को यहाँ पे टारगेट करते रहेंगे एंड इस चीज़ के चलते स्टॉक्स भी हम लोग को मल्टीपल टाइम फ्लक्चुएट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया प्रॉपरली कमेंट में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार के बेसिक्स को आसान भाषा से जान सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।